Okay, so hello everyone, welcome to the 23rd lecture of design of a steel structure, and in this particular session we are going to solve a number of important numerical question based on the design of tension member. So last class में हम लोग थ्योरी पार्ट है जो कवर कर चुके थे, आज उसका हम लोग एप्लीकेशन करेंगे। जो भी अभी तक पढ़े हैं दो क्लास में design of tension member में, उसका हम लोग आज क्या करेंगे, एप्लीकेशन करेंगे। So this session is going to be very very important. So आप लोग क्या करना है, पेशेंटली है जो इसको सुनना है और कैसे numerical को अप्रोच करते हैं एग्जाम में उसको सही से देखना है। So let us start the today session. कहता है tie member in a bracing system consist of two angles. कितने एंगल्स का बना हुआ है, दो एंगल्स का। 150 into one one five into ten M M. Longer leg कितना हुआ, कितना दिया हुआ, एक सौ पचास एम एम। शॉर्टर लेग दिया हुआ एक सौ पंद्रह एम एम और आपका थिकनेस कितना है, टेन एम एम है। With long leg connected to the gusset plate by 18 M M diameter rivets. अगर नहीं भी बोलता तो हम लॉन्ग लेग को ही कनेक्ट करते हैं, है ना। अगर स्टेटमेंट में ऐसा नहीं लिखा हो रहा था तो भी हम क्या करते, लॉन्गर लेग के साथ कनेक्शन करते, है ना, ताकि शियर इफेक्ट क्या हो, कम से कम हो। Now determine the tensile strength, क्या निकालना है, tensile strength of the member निकालना है। नाउ फर्स्ट पढ़िए, एक क्वेश्चन टोटल 15 मार्क्स में पूछा गया है। एक क्वेश्चन आपका 15 मार्क्स का पूछा हुआ है, तो ये 15 मार्क्स में है जो क्या है, तीन क्वेश्चन पूछा है, है ना। टोटल कितना पार्ट है इसका, तीन पार्ट है, मतलब फाइव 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 का तीन पार्ट है, है ना। तो फर्स्ट देखते हैं, फर्स्ट क्या बोल रहा है। फर्स्ट पार्ट पूछ रहा है कि the angles are connected on same side of the gusset plate, same side of the gusset plate. Gusset plate का थिकनेस दिया हुआ है आपका ट्वेल्व एम एम, हालांकि इसका कोई जरूरत है नहीं, एंड आर टैक रिवेटेड। तो ये सब लाइन है जो आपको सही से पढ़ना है, क्या क्या लिखा हुआ है, क्या है, टैक रिवेटेड है, है ना। तो देखिए कुछ इसी टाइप के, इसी टाइप से फिगर इसका बनेगा। अगर आप चाहें तो फिगर बना सकते हैं, नहीं तो फिगर बनाने की कोई जरूरत है नहीं, लेकिन थोड़ा सा क्या करना है, एग्जाम में आपको फिगर बना लेना है, है ना, बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। Same side of gusset plate हो गया, है ना, बैक टू बैक कनेक्शन हो गया, है ना, सेम साइड हो गया और बैक टू बैक कनेक्शन हो गया, है ना। अब देखिए इस केस में क्या दिया हुआ है आपका, गसेट प्लेट का थिकनेस दिया हुआ ट्वेल्व एम एम और रिवेट का डायमीटर दिया हुआ है, रिवेट का डायमीटर दिया हुआ कितना, eighteen M M, eighteen M M diameter दिया हुआ है, है ना। और ये क्या है, टैक रिवेटेड है। ये आपका क्या है, ये है जो टैक, टैक बोल्ट है, है ना, मतलब टैक, टैक रिवेटिंग, ये क्या है, टैक रिवेटिंग है।
टैक रिवेट। तो क्वेश्चन सोल्व करते हैं। इसमें सबसे पहली बात कि आप क्या निकालेंगे, होल डाया निकालेंगे, है ना, मतलब ग्रॉस डायमीटर ऑफ रिवेट। तो रिवेट का डायमीटर कितना है, नॉमिनल डाया आपका 18 एम एम है, तो ग्रॉस डायमीटर क्या हो जाएगा, डी नॉट। सबसे पहले क्या निकालेंगे, gross dia of rivet. Rivet बोले, ग्रॉस डाया ऑफ रिवेट बोले या फिर होल डाया बोले, बोथ आर सेम। आज का क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आपको सही से सुनना है इसको। कितना हो जाएगा, 18, क्लियरेंस कितना लेंगे, 1.5 लेंगे, ये सब पढ़ चुके हैं हम लोग। कितना हो जाएगा, 19.5, कितना हो जाएगा, 19.5, 19.5 एम एम, उन्नीस पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट बढ़िए, हमें क्या निकालना है, पीटी निकालना है। क्या निकालना है, पीटी निकालना है। पीटी निकालना है तो पीटी बराबर क्या लिखेंगे, ए नेट, टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालना है, A net into sigma AT, A net into sigma AT, है ना। सिग्मा एटी का वैल्यू यहाँ पे कुछ बोला नहीं है क्वेश्चन में, हालाँकि लिखा हुआ है एफ बाई टू फिफ्टी दिया हुआ है, तो सिग्मा एटी क्या हो जाएगा, सिग्मा एटी जो zero point six into F by करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी हो जाएगा। ये तो अभी याद भी हो गया होगा आप लोगों को, वन फिफ्टी क्या मेगा पास्कल। मेन इसमें प्रॉब्लम क्या है, ए नेट निकालना, है ना। मेन इसमें हमें क्या करना है, ए नेट निकालना है। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, ए नेट निकालेंगे, है ना। तो ए नेट निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, area of connected leg, area of unconnected leg और उसके बाद के का वैल्यू, ठीक है। तो ये हमारा प्रोसेस होगा काम करने का। तो सबसे पहले निकालते हैं क्या, area of connected leg, area of connected leg, इसको क्या बोलेंगे, ए वन, ए वन बोलेंगे, है ना। देखिए 150 है तो ये आपका क्या है, 150 है, नीचे क्या है 150 है, इधर भी हो जाएगा 150, ये भी 150 हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा 150। और यहाँ टी का जो थिकनेस है वो कितना है, टी दिया हुआ है ten M M, ten M M. Unconnected leg कितना है, अनकनेक्टेड लेग है आपका 115, एक सौ पंद्रह एम एम, है ना। चलिए, और यहाँ पे तो ए वन निकालना है तो हम क्या करेंगे, एक लेग का निकालेंगे और उसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या है, टोटल कनेक्टेड लेग कितना है, दो है। टोटल कनेक्टेड लेग कितना है, दो है, नहीं, एक ए हो गया और एक ए हो गया, तो एक लेग का निकालेंगे और दो से क्या कर देंगे, मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, है ना। तो क्या होगा, ए वन बराबर, देखिए क्या लिख रहे हैं, क्या होता था, A minus D naught minus T by two into T, यही करते थे, यही करते थे ना। अगर आप थ्योरी क्लास देखें पिछला क्लास तो आपको इजीली समझ में आ रहा होगा। चलिए, तो ए वन क्या इतना काफी है, इतना काफी नहीं है। अभी क्या करना पड़ेगा, दो से इसको मल्टीप्लिकेशन भी करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पे दो लेग कनेक्टेड है। तो ए वन बराबर क्या हो जाएगा, ए वन बराबर हो जाएगा two times of, two times of A, A कितना है, एक सौ पचास, एक सौ पचास है ना, माइनस डी नॉट कितना, नाइनटीन पॉइंट फाइव, अभी तो निकाले हैं, माइनस टी बाई टू कितना, टेन बाई टू इंटू गुना कर दिया किससे, टेन से। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये सोल्व करने के बाद आ रहा है two five one zero M M square. I have, I have already solve it, so हम, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ two five one zero one zero M M square. ये तो निकल गया ए वन, ये निकल गया ए वन, है ना। अब क्या निकालेंगे, ए टू। नेक्स्ट क्या होगा, ए टू निकालेंगे, ए टू निकालेंगे तो ए टू क्या हो जाएगा बताइए। फिर से क्या करेंगे, एरिया ऑफ अनकनेक्टेड लेग होता है, एरिया ए टू क्या होता है, एरिया ऑफ अनकनेक्टेड लेग और आउटस्टैंड लेग, है ना। सो ए टू बराबर क्या हो जाएगा, टू इंटू दो से गुना करना पड़ेगा क्योंकि दो अनकनेक्टेड लेग भी है। क्या होता था, बी बी और इसमें से इसमें कोई देखिए यहाँ पे होल किया गया है लेकिन ये क्या है, टैक रिवेट है, ये क्या है, टैक रिवेट है, तो इसका कंसिडरेशन में नहीं लेते हैं, इसको कंसिडरेशन में नहीं लेते हैं। सीधा क्या लिखेंगे, B minus T by two, B minus T by two, है ना। क्यों कंसिडरेशन में नहीं लेते, क्योंकि टैक रिवेटिंग का काम क्या है, सिर्फ यूनाइट करना, इसे कोई लोड का ट्रांसफर नहीं करना होता है, है ना। इंटू इंटू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। सबका वैल्यू पुट कर दीजिए, टू इंटू बी का वैल्यू कितना, वन वन फाइव है, minus T by two, ten by two into कितना, टेन। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है two two double zero, two two double zero M M square. Now move to the next one, move to the next one. अब क्या निकालेंगे, अब क्या निकालेंगे, ए नेट बराबर A one plus K times of A two, तो हमें के की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले शियर लैग कोफिशिएंट निकाल लेते हैं, शियर लैग फैक्टर निकाल लेते हैं के। तो के है जो डबल लेग है, यहाँ पे क्या है, डबल एंगल है और टैक रिवेटेड है। डबल एंगल हो और टैक रिवेटेड हो, है ना, डबल एंगल हो और टैक रिवेटेड हो और same side of gusset plate हो, तो फार्मूला क्या होता था, same side of gusset plate हो तो फार्मूला क्या होता था, 5 टाइम्स ऑफ ए वन डिवाइडेड बटा 5 times of A one plus A two. सबको वैल्यू पुट कर दीजिए, 5 times of A one two five कितना आया था, वन जीरो आया था, two five one zero plus A two, A two कितना आया था, टू टू डबल जीरो। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो आ रहा है zero point eight five, eight five zero eight. चाहे तो दो अंक, दशमलव के बाद दो अंक तक आप कंसीडर कर सकते हैं। तो के का वैल्यू निकल गया, तो ए नेट निकाल सकते हैं। ए नेट क्या हो जाएगा फर्स्ट केस के लिए, A one plus K times of A two. A one कितना था, two five one zero plus K, K का वैल्यू कितना था, zero point eight five zero eight into A two का वैल्यू कितना था, टू टू डबल जीरो। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है ए नेट का जो वैल्यू आ रहा है आपका, वो आ रहा है four three eight one, four three eight one, four three eight one point eight six four two M M square. चलिए ठीक है, तो फर्स्ट केस के लिए, फर्स्ट केस के लिए पीटी क्या हो जाएगा बताइए, पीटी बराबर A net into sigma A T. तो ए नेट आया आपका कितना, four three eight one point eight six four two into sigma A T कितना है, वन फिफ्टी। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है छः सौ सत्तावन पॉइंट टू सेवन, six fifty seven point two seven kilo newton, kilo newton, है ना। एक्चुअल में सोल्व करेंगे तो न्यूटन में आएगा, तो 1000 से आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, तो किलो न्यूटन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये फर्स्ट केस का आंसर हो गया आपका, पहला केस का आपका आंसर हो गया। Now move to the second question. Second question क्या बोलता है, सेकंड क्वेश्चन आपका है, सेकंड क्वेश्चन है कि angles are connected on opposite side. Second question क्या था, सेकंड क्वेश्चन था the angles are connected on the opposite side of the gusset plate 12 mm thick and are tack riveted, and are tack riveted. तो अब सेकंड पार्ट हम लोग देखेंगे। सेकंड पार्ट, पार्ट क्या है, सेकंड पार्ट है आपका कि the angles are connected on the opposite side of the gusset plate and are tack riveted, and are tack riveted. तो देखिए कैसा होगा, क्या केस होगा, यही केस होगा, है ना। Opposite side of gusset plate, gusset plate के क्या है, अपोजिट साइड में है, और क्या है, टैक रिवेटेड से कनेक्टेड है। टैक रिवेटेड भी यहाँ पे क्या है, टैक रिवेटेड है, और मेन रिवेटेड भी क्या होगा, यहीं पे होगा। क्योंकि इस केस में देखिए मेन, मेन रिवेट के पीछे क्या होगा, टैक रिवेट होगा, इसको मैं बताया तो था, है ना। तो वो भी क्या होगा, दोनों एक दूसरे के सामने आ जाएगा, तो हम फिगर में उसको दिखा नहीं सकते, मतलब इसके क्या होगा, बैक में होगा, जो टैक रिवेटिंग होगा क्या होगा, इसके बैक में होगा, है ना, इसके बैक में लाई करेगा। लेकिन क्वेश्चन में मेंशन है कि क्या है, टैक रिवेटेड है, है ना। तो यहाँ पे देखिए जब अपोजिट साइड है तो इस केस में क्या होगा बताइए, के का वैल्यू क्या होगा, इस पार्टिकुलर केस में जो के का वैल्यू होता था, इस पार्टिकुलर केस के लिए जो आपका के का वैल्यू होता था, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, स्ट्रक्चरल रिवेट भी आपका यहीं पे है और टैक रिवेटिंग भी इसके पीछे है। टैक रिवेट क्या है इसका, बैक साइड में है ना, बैक साइड में, ठीक है। और ये क्या हो गया, लॉन्गर लेग से कनेक्शन कर रहे हैं, लॉन्गर लेग से कनेक्शन कर रहे हैं, तो ए वाला डायमेंशन क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा कितना, 150, मतलब एरिया तो जो हम लोग निकाले हैं वही रह जाएगा, तो 150 हो जाएगा। इस बार ए क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा 115, है ना। लॉन्गर लेग के साथ चूंकि कनेक्शन कर रहे हैं हम लोग, जब लॉन्गर लेग के साथ कनेक्शन कर रहे हैं तो यहाँ पे पीटी बराबर क्या लिखेंगे इस केस में, इस पार्टिकुलर केस में जो हम लोग पीटी लिखेंगे, पीटी बराबर दूसरा, दूसरा क्या होगा, पीटी बराबर A net into sigma A T, sigma A T. तो ए नेट क्या होता है, A one plus K times of A two into sigma A T, है ना। बट यहाँ पे क्या, क्या, के क्या होगा बताइए। इस पार्टिकुलर केस के लिए के का वैल्यू क्या होता था, वन होता था। के बराबर क्या होता था, वन होता था। पिछला बार मैं बताया हूँ के बराबर क्या होता था, वन पॉइंट जीरो होता था, है ना। तो वैल्यू पुट कर दीजिए। ए वन तो कितना आया था, two five one zero plus K का वैल्यू कितना है, वन इंटू ए टू का वैल्यू कितना है, two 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 zero zero double double zero into sigma A T. Sigma A T कितना है, वन फाइव जीरो। बहुत सिंपल है, है ना, वन फाइव जीरो। इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आ रहा है seven zero seven, seven zero seven point one zero kilo newton, kilo newton, है ना, किलो न्यूटन। तो ये तो हो गया सेकंड पार्ट। अब move to the third one. Third क्या बोलता है, थर्ड बोल रहा है, थर्ड कह रहा है कि what is the effect on tensile strength. Third सही से पढ़ना है, tensile strength of the member if the angle in case B, in case B, B case यही हमारा, ए है बी केस, है ना, इन केस बी यानी इन केस टू लिखिए यहाँ पे, ए बी ना करके हम लोग क्या लिखे हैं, टू लिखे हैं ना। तो in case two are not tack riveted. इस बार क्या है, टैक रिवेट नहीं है, और जब टैक रिवेट नहीं है तब क्या फर्क आएगा, हमें क्या निकालना है, what is the effect on tensile strength, मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगा या इंक्रीज करेगा। इफेक्ट का मतलब क्या हुआ, कैलकुलेशन करके हमें देखना होगा कि इस पार्टिकुलर केस के लिए जब टैक रिवेटेड नहीं है बी केस में, बी केस में तो टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या होगा, मतलब डिक्रीज करेगा कि इंक्रीज करेगा। तो देखते हैं निकाल के, निकाल कर देखते हैं, है ना। कनेक्शन तो कुछ इसी तरह से है, बैक टू बैक कनेक्शन है, बैक टू बैक कनेक्शन है और आपका गसेट प्लेट के अपोजिट साइड में है, गसेट प्लेट के अपोजिट साइड में है। लेकिन इस बार क्या है, टैक रिवेट नहीं है। इस पार्टिकुलर केस में क्या है, टैक रिवेट आपका नहीं है। और जब टैक रिवेट नहीं होता है तो क्या चेंजिंग आता है बताइए। केस थर्ड, केस थर्ड, इस केस में पीटी क्या हो जाएगा, A net into sigma A T, है ना। ए नेट क्या होगा, A one plus K times of A two into sigma A T, है कि नहीं, इंटू सिग्मा ए टी। बट यहाँ पे के क्या होगा बताइए, चूंकि जब टैक रिवेट नहीं है तो इंडिपेंडेंट बिहेव करेगा। ये क्या करेगा, दोनों एंगल है जो इंडिपेंडेंट बिहेव करेगा। अब मैं बताया था कि जब दोनों एंगल इंडिपेंडेंट बिहेव करता है तो इस केस में जो के का वैल्यू होगा, इस केस में जो आपका के का वैल्यू होगा वो क्या होगा, हियर के बराबर इंडिपेंडेंट बिहेव करता है मतलब क्या हो गया, सिंगल एंगल की तरह बिहेव करेगा। तो थ्री ए वन डिवाइडेड बटा three A one plus A two plus A two, सबका वैल्यू पुट कर दीजिए, क्या हो जाएगा, three times of A one, A one कितना था टू फाइव वन जीरो था, three times of A one two five one zero into sorry plus, यहाँ पे क्या होगा प्लस होगा ना, plus A two, A two कितना था two two double zero, two two double zero. इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है zero point seven seven, zero point seven seven आ रहा है, है कि नहीं। तो अब यहाँ पे पुट कर दीजिए, ए वन कितना हो गया two five one zero plus K का वैल्यू कितना हो गया zero point seven seven into A two का वैल्यू कितना था two two double zero into sigma A T कितना था one five zero, one five zero. जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये सोल्व करने के बाद आ रहा है आपका, ये आ रहा है छः सौ इकतीस, छः सौ इकतीस point eight eight, six thirty one point eight eight kilo newton. तो अब बताइए क्या हुआ, टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या हो गया, डिक्रीज कर गया। टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है, डिक्रीज कर गया, है ना, मतलब रिड्यूस किया है। क्या किया है, रिड्यूस किया है, ठीक है। पहले था सात सौ सात ना, पहले था seven zero seven second case के लिए, है ना। तो अभी क्या है, जब टैक रिवेटिंग नहीं कर रहे हैं तो टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या हो गया, डिक्रीज कर गया, है ना, डिक्रीज कर गया, ठीक है। तो आंसर क्या लिखेंगे, hence, hence, hence tensile strength मतलब effect, effect on load carrying capacity, load carrying capacity क्या हुआ बताइए, लोड कैरिंग कैपेसिटी क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, रिड्यूस हुआ है, क्या हुआ, रिड्यूस हुआ है। और कितना से रिड्यूस हुआ है, कितना से रिड्यूस हुआ है बताइए, ये रिड्यूस हुआ है आपका, पहले तो कितना था सेवन, इधर वाला केस देखिए कितना था seven zero seven point one zero, seven zero seven point point one zero minus इस बार कितना आया छः सौ इकतीस पॉइंट एट एट। तो इतना किलो न्यूटन से क्या हो जाएगा, ये रिड्यूस कर जाएगा, ये रिड्यूस कर जाएगा, है ना। तो इसको सोल्व कीजिएगा तो आ रहा है seventy five kilometre, approximately seventy five kilometre, है ना।
इसका मतलब ये हुआ कि थर्ड केस में जो आपका टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो क्या हो गया, 75 किलोन्यूटन से रिड्यूस कर गया। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, है ना। कंप्रिहेंशन टाइप का क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछता था, पहले पूछता है, पूछता था, है ना। तो क्वेश्चन इसको हम लोग देख चुके हैं, है ना। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। एक स्टूडेंट ने कमेंट सेक्शन में जो डॉट पूछा था कि सर वेल्डिंग सेक्शन होगा तो क्या करेंगे, ए नेट कैसे निकालेंगे। तो देखिए कैसे निकालेंगे, इसको ध्यान से पढ़िए। पहले कहता है, नाम देख के डरना नहीं है। A single angle ISA 90 into ninety into ten is connected by welding to a gusset plate, है ना। Calculate the effective area of the angle in tension. क्या निकालना है, ए नेट निकालना है। इफेक्टिव एरिया बोले या ए नेट बोले, both are same, both are same. उसके बाद निकालना है and tension capacity if the allowable stress is 150 megapascal. नहीं भी बोलता तो मैं इतना ही लेता, है ना। Area of the angle shall be taken as 1703 square M M, है ना। मतलब टोटल एरिया कितना दे दिया आपका, total area of angle section दे दिया, total area of angle section मतलब दोनों लेग मिलाकर 1703, क्योंकि ये इंडिया के टॉप एग्जाम का क्वेश्चन है तो सारा डेटा है जो आपको दे देगा, कंफ्यूज नहीं करेगा। एक क्वेश्चन पूछा civil services examination, UPSC civil services, जिसको एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस बोलते हैं आप लोग। तो UPSC सिविल सर्विस में क्या होता है कि सिविल इंजीनियरिंग आप ऑप्शनल लेकर है जो प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। जो लोग इसका प्रिपरेशन करते हैं तो ऑप्शनल सिविल इंजीनियरिंग रख सकते हैं। जो टेक्निकल स्टूडेंट है, जो सिविल बैकग्राउंड से है, तो टेक्निकल स्टूडेंट लेता है, लेता है मैं ऑप्शनल के रूप में सब्जेक्ट को। तो उस, उसमें पूछा है 12 नंबर में, 2007 में पूछा, 2007 में 12 मार्क्स में क्वेश्चन है पूछा, है ना। तो देखते हैं क्या करना होगा, बहुत सिंपल है, 12 मिनट में पूछा है, 5 मिनट में आप बना देंगे इसको। तो देखिए सिंगल एंगल है, तो सिंगल एंगल का केस कैसा होगा बताइए। सिंगल एंगल का केस यदि हम देखें तो कुछ ऐसा होगा। ये क्या है आपका गसेट प्लेट है, ये क्या है गसेट प्लेट है, है ना। और चलिए ये क्या है, सबसे पहली बात कि इक्वल एंगल है, ये क्या है इक्वल एंगल है। 90 इंटू नाइन्टी का मतलब क्या हुआ, इक्वल हो गया। तो यहाँ ए भी आपका क्या है 90 एम एम है और बी भी क्या है नाइन्टी एम एम है और इसका जो थिकनेस है वो कितना दिया हुआ है, टेन एम एम। बहुत अच्छा। बट इसका कनेक्शन किया क्या, किया कैसे गया है, देखिए वेल्डिंग से किया है इसको कनेक्शन, किससे किया है, वेल्डिंग से कनेक्शन किया है ना। तो यहाँ पे वेल्ड क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे वेल्ड क्या हुआ और यहाँ पे क्या होगा, है कि नहीं, यहाँ पे क्या होगा टो के पास, और यहाँ पे क्या होगा, यही क्या होगा ना। अब देखिए हमें क्या निकालना है, हमें तो निकालना है सबसे पहले नेट एरिया। क्या निकालना है, नेट एरिया निकालना है, ठीक है। तो नेट एरिया निकालना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कनेक्टेड एरिया, कनेक्टेड लेग का एरिया निकालें, है ना। सबसे पहले क्या करेंगे, area of, of connected leg, connected leg जिसको हम लोग किससे डिनोट करते थे, ए वन से, ए वन से, ए वन से, है ना। अब एक बात बताइए, यहाँ पे कोई डिडक्शन तो किया गया नहीं है, कोई डिडक्शन नहीं किया गया है ना, कोई डिडक्शन नहीं किया गया है और दोनों लेग क्या है, बराबर है, दोनों लेग क्या है, बराबर है, ठीक है। तो ए वन को क्या मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, टोटल एरिया जो दिया हुआ है उसको मैं दो से क्या कर दूं, डिवाइड कर दूं, क्योंकि कोई डिडक्शन तो किया गया नहीं है, यहाँ पे कोई होल तो है नहीं। तो जो भी टोटल एंगल का एरिया है 1703, उसको क्या करेंगे, हाफ हाफ में डिवाइड कर देंगे, तो एरिया ऑफ कनेक्टेड लेग हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ए बाई टू, मतलब one seven zero three divided बटा टू। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है आठ सौ इक्यावन पॉइंट फाइव एम एम स्क्वायर। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाना बहुत जरूरी है, है ना। मेरा जो एक्सपीरियंस कहता है, मैंने जो भी चार से फाइव, फाइव मतलब फोर टू फाइव एग्जामिनेशन मैंने क्लियर किया, तो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आप प्रीवियस ईयर करते हैं तो इससे आपको आइडिया मिलता है किस टाइप से क्वेश्चन एग्जाम में आता है, चाहे किसी भी एग्जाम का हो, किसी भी एग्जाम का क्यों ना हो। इसीलिए मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग करवाता हूँ, है ना। नाउ सेकंड वन, सेकंड क्या कैलकुलेट करें, आप क्या कैलकुलेट करेंगे बताइए, area of unconnected leg, area of unconnected leg बोले या आउट स्टैंड लेग बोले, है ना, एरिया ऑफ अनकनेक्टेड लेग या out stand leg, out stand leg, out stand leg, ये क्या होगा, ए टू होगा, और इसका वैल्यू भी क्या होगा, इसका वैल्यू भी क्या होगा, ए बाई टू ही होगा, टू ही होगा। तो जो कैलकुलेट किए लिख देते हैं एट फाइव वन, one point five M M square. But हमें क्या पूछा है, हमें सबसे पहले पूछा है effective area of angle in tension, मतलब नेट एरिया पूछा है। पहला क्वेश्चन का, पहला क्वेश्चन आपको पूछा है क्या, अगर ए पार्ट इसको बोलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है आपसे, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है क्या, ए नेट, ए नेट बोले या ए इफेक्टिव बोले, both are same. A net, तो ए नेट क्या होता है बताइए, A one plus K times of A two, K times of A two, यही करेंगे ना। बट यहाँ पे के क्या होगा बताइए, सिंगल एंगल है तो सिंगल एंगल के लिए जो आपका के होता है, होता है थ्री ए वन डिवाइडेड बटा three A one plus A two, plus A two है कि नहीं, प्लस ए टू। चलिए, तो इस केस में, इस पार्टिकुलर केस में अगर हम सोल्व करें तो क्या हो जाएगा बताइए, तो three times of A one कितना है, eight five one five, eight five one point five divided बटा three times of eight five one point five plus A two, A two का वैल्यू क्या होगा, ए टू का वैल्यू तो सेम ही होगा, eight five, eight five one point five. इसको जब आप सोल्व करेंगे तो आपका जो के का वैल्यू आ रहा है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसको, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, जो के का वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है सोल्व करने के बाद zero point seven five, zero point seven five, seven five. आप सबका वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर निकल जाएगा। क्या होगा, eight five one point five plus K, K का वैल्यू कितना है zero point seven five into A two, A two, A two तो सेम है, eight five one, eight five one point five. यहाँ से जब सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है, सोल्व करने के बाद आ रहा है one four nine zero, one four nine zero point one two five.
M M square. तो फर्स्ट क्वेश्चन था आपका इफेक्टिव एरिया पूछा था, ए नेट पूछा था, तो पहला का आंसर हो गया। सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा है, इसी में आपका सेकंड पूछा है टेंसाइल कैपेसिटी। अब तो बहुत सिंपल है यार, हमें पूछा है पीटी, क्या पूछा है पीटी, तो पीटी बराबर क्या हो जाएगा बताइए, पीटी बराबर होगा A net into sigma A T, सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। जब सबका वैल्यू आप पुट करेंगे, ए नेट कितना one four nine zero into sigma A T कितना वन फाइव जीरो, इसको आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद आ रहा है आपका दो सौ ते-, दो सौ तेईस पॉइंट फाइव टू, पॉइंट फाइव टू क्या किलो न्यूटन, क्या आएगा किलो न्यूटन, है ना, क्योंकि इसको सोल्व करेंगे तो न्यूटन में आएगा, है ना। इसको फिर क्या करेंगे, टेन के पावर माइनस थ्री से इसको गुना कर देंगे तो क्या आ जाएगा, किलो न्यूटन में आ जाएगा, नहीं टेन के पावर माइनस थ्री से गुना कर दिए तो क्या हो जाएगा, किलो न्यूटन में आ जाएगा, है ना। तो ये तो था आपका ट्वेल्व मार्क्स का क्वेश्चन सिविल सर्विस का पूछा हुआ। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन, है ना। अब ये देखिए कहता है कि calculate, calculate the tensile strength of the tension member I S A hundred into sixty five into eight M M when it is connected to its longer leg. मैं फिर से रिपीट करता हूँ, अगर नहीं भी बोलेगा तो हम कनेक्शन कहाँ करेंगे, लॉन्गर लेग के साथ करेंगे। To a gusset plate twenty M M diameter है किसका, रिवेट का। टेक सिग्मा एटी बराबर कितना है, one fifty, one fifty. S B T में पूछा सिक्स मार्क्स का, टू थाउजेंड नाइनटीन में सिक्स मार्क्स का पूछा है, ठीक है। तो इसको सोल्व करते हैं। बोल क्या रहा है, कुछ इसी टाइप का है कनेक्शन, जिसमें ए का वैल्यू मतलब कनेक्टेड लेग का वैल्यू दिया हुआ है कितना, लॉन्गर लेग के साथ कनेक्शन कर रहा है, इसका मतलब हंड्रेड एम एम है। ए, ए बराबर क्या है, इससे सिंपल भी नहीं बताया जा सकता आप लोगों को, है ना। सबको स्टील स्ट्रक्चर अच्छे से तो माना जाए समझ में। बी बराबर क्या है, बी बराबर है आपको है sixty five M M, sixty five M. T का वैल्यू कितना दिया हुआ है, eight M M, eight M M. हमें निकालना है क्या, पी टी, क्या निकालना है, टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल स्ट्रेंथ किसे डिनोट करते थे इसको, पीटी से। और पीटी बराबर क्या होता था, A net into sigma A T. A net क्या होता था, A one plus K times of A two. But, but यहाँ पे ए वन क्या होगा बताइए, ए वन क्या होता था, एरिया ऑफ कनेक्टेड लेग। अब मैं, अब मैं डायरेक्ट लिखता हूँ, एरिया ऑफ कनेक्टेड लेग होता था, क्या होगा, A minus D naught minus, अब आप लोग एक्सपर्ट हो गए हैं, Y T by two into T, सबको वैल्यू पुट कर दीजिए। ए कितना है हंड्रेड माइनस डी नॉट कितना है, बट डी नॉट निकालना पड़ेगा ना, डी नॉट निकालना पड़ेगा, तो डी नॉट मैं यहाँ निकाल देता हूँ, है ना, डी नॉट यहाँ निकाल देता हूँ, क्या ग्रॉस डाया, ग्रॉस डाया कितना हो जाएगा, ट्वेंटी प्लस वन पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव। चलिए बहुत अच्छा, तो ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव हो गया। ये सब आप लोग को आता है पहले से। Twenty one point five minus T by two मतलब eight by two into eight into eight, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ए वन आ रहा है आपका फाइव नाइन सिक्स, ऑलरेडी मैं सोल्व कर रखा हूँ, फाइव नाइन सिक्स क्या M M square, M M square. A two, A two क्या होता है बताइए, ए टू होता था एरिया ऑफ अनकनेक्टेड लेग और आउटस्टैंड लेग, इसका एरिया तो क्या होता था, ये तो बहुत सिंपल है, इसमें तो कोई डिडक्शन करेंगे नहीं, है ना, क्योंकि इसमें होल तो नहीं किया गया ना, होल तो इसमें किया गया था जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो क्या होगा, बी माइनस, चाहे तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं एग्जाम में अगर टाइम की कमी हो रही हो तो, बी माइनस, ये तो समझाने के लिए सिर्फ मैं लिख रहा हूँ, T by two into T. तो बी कितना है, सिक्सटी फाइव है, minus eight by two into eight. इसको सोल्व करने के बाद आ रहा है four double eight, four double eight M M square, ठीक है। तो आप पीटी बराबर डायरेक्ट लिख रहे हैं, देखिए पीटी बराबर डायरेक्ट लिखता हूँ, ए नेट, ए नेट क्या होगा, A one plus K times of A two. तो ए वन कितना है बताइए, ए वन है फाइव नाइन्टी सिक्स। अभी के निकालने की जरूरत पड़ेगी, पहले के निकाल लेते हैं, पहले क्या करते हैं, के निकाल लेते हैं, है ना, पहले के की जरूरत पड़ेगी। तो के बराबर क्या हो जाएगा बताइए, सिंगल एंगल है तो सिंगल एंगल के लिए तो होता है three times of A one, अभी तो निकाले थे, डिवाइडेड बटा three times of A one plus A two. जब सबका वैल्यू पुट करेंगे तो पुट करने के बाद ये आ रहा है zero point seven eight five, Zero point seven eight five M M, मतलब कोई इसका वो नहीं होगा, यूनिट नहीं होगा, zero point seven eight five क्योंकि कांस्टेंट है ना। नाउ अब निकालिए पीटी, अब पीटी निकालिए तो पीटी बराबर क्या हो जाएगा, यहीं पे लिख देता हूँ, पीटी बराबर क्या हो जाएगा, A net into sigma A T. तो ए नेट क्या हो जाएगा, A one plus A one कितना है, five ninety six, five ninety six, five ninety six, P T बराबर हो जाएगा five ninety six plus K times of A two, zero point seven eight five into A two कितना है, four double eight, double eight है ना, into sigma A T, sigma A T कितना, वन फाइव जीरो। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है नाइन नहीं one forty six, one four six, one four six eight six two newton is equal to लिख सकते हैं one forty six point eight six two kilo newton, kilo newton, ठीक है। तो ये तो था एस बी टी 2019 में सिक्स मार्क्स का पूछा हुआ है ना। अब देखिए ये तो हमारे तरह से इफर्ट रहा। अब है जो आप लोग एक क्वेश्चन बनाइए और सब लोग बनाइए, है ना, जितना लोग देखते हैं ना सब लोग बनाइए, क्योंकि आज से अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत सारा क्वेश्चन का एक संग्रह हो जाएगा। तो क्वेश्चन बनाइए और इसका आंसर है जो कमेंट सेक्शन में लिखिए, है ना। कहता है calculate the strength of I S A forty into twenty five into sixty, मतलब ए बराबर कितना दिया हुआ है फोर्टी, बी बराबर कितना दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव, टी बराबर कितना दिया हुआ है सिक्स एम एम। ठीक, when used as a tension member its longer leg connected by fourteen M M rivets. पहले रिवेट से कनेक्शन हो रहा है, उसके बाद वेल्डिंग कर रहा है, उसके बाद वेल्डिंग कर रहा है, है ना। इसका आप आंसर है जो कमेंट सेक्शन में लिखें। तो दो क्वेश्चन पूछा है, पहले रिवेट से कनेक्शन कर रहा है तो आप क्या करेंगे, एक केस ये हो गया आपका, मैं थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ, ऐसे आप इसको कर लेंगे, बहुत सिंपल है। इतना हार्ड क्वेश्चन करने के बाद तो ये सब सिंपल हो जाता है ना।
इस तरह से कनेक्शन किया गया लॉन्गर लेग के साथ। यहाँ पे रिवेट है कितना, 14 एम एम का। फर्स्ट क्वेश्चन तो ये हो गया। सेकंड बोल रहा है वेल्डिंग कर रहा है, तो आप भी वेल्डिंग कर दीजिए, आप भी वेल्डिंग कर दीजिए, है ना, आप भी क्या कर दीजिए, वेल्डिंग कर दीजिए। तो जब हम वेल्डिंग करेंगे तो कोई डिडक्शन तो होगा नहीं, कोई डिडक्शन नहीं होगा। यहाँ पे वेल्डिंग कर रहा है और यहाँ पे वेल्डिंग कर रहा है, है ना, ठीक है। तो बहुत सिंपल है। फर्स्ट केस और दोनों का आंसर आप क्या कीजिए, कमेंट सेक्शन में लिखिए, है ना, कितना किलो न्यूटन आएगा आंसर है आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, है ना। इस पे भी क्वेश्चन हम लोग कर लिए, सिविल सर्विस में पूछा हुआ था जो सेम टाइप का क्वेश्चन ये है, और ये वाला भी कर चुके हैं, तो दोनों का आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, है ना। So this is all about today session. मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा और चीज़ें समझ में आई होगी, है ना। और जब समझ में आता है तो आप काइंडली है जो फीडबैक है जो लिखिए, फीडबैक लिखिए और लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। जितना जहाँ भी आप शेयर करना हो कर सकते हैं, फेसबुक पे शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट है जो बेनिफिट ले सकें, है कि नहीं। सो नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ और क्वेश्चन करेंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रीवियस एग्जाम का पूछा हुआ और सेमेस्टर का भी, और उसके बाद है जो हम पढ़ेंगे थोड़ा थ्योरी, थ्योरी पार्ट, उसके बाद चैप्टर क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा, है ना। प्रोबेबली कल है जो क्लोज हो जाएगा, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में तो हो ही जाएगा। उसके बाद हम लोग डिजाइन ऑफ कंप्रेशन मेंबर पढ़ेंगे, ठीक है। So once again thank you for watching, all the best, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।